आज हम बनाए हैं pana जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होता है गर्मियों में और ये बहुत आसानी से भी बन जाता है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। तो यहाँ पे हम लिए हैं कच्चे आम। अब इसको हम उबाल लेंगे, या तो आप किसी पतीले में उबाल लीजिए या कि फिर कुकर में उबाल लीजिए। तो कुकर में अगर सीटी लगाएंगे ना तो ये जल्दी हो जाएगा। और आपको जितने आम का बनाना हो आप उतने का बनाइए, मैं दो का बना रही हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमारे आम अच्छे से उबल गए हैं। इसमें मैं दो तीन सीटी लगा ली थी तो बहुत अच्छे से हो जाते हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको ना स्पून की सहायता से इसका सारा पल्प निकाल लेंगे, आसानी से निकल जाता है। और फिर हम उसके बाद लिए हैं ये पुदीना, हरी मिर्च और ये धनिया। और मिर्च आप अपने हिसाब से रख लीजिए, कैसे तीखा खाना पसंद करते हैं या कम पीना। और फिर ये देखिए, तो अब हम क्या करेंगे कि इसके जो छिलके हैं ना, तो छिलके में भी बहुत सारा लगा रहता है, तो हम स्पून से निकालेंगे तो बहुत आसानी से निकल जाएगा। और ये जो इसकी सीड है इसमें भी बहुत सारा लगा रहता है। तो ये सब कुछ हम या तो स्पून की सहायता से निकाल लीजिए या फिर हाथ से। और फिर हम इन सबको धुल के और जार में डाल के फिर हम पीस लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैं कितने अच्छे से निकाल ली हूँ, देखो स्पून से निकाली हूँ ना तो बहुत आसानी से निकल जाता है और, और बहुत अच्छे से निकल जाता है। तो अब हम मिक्सी में सब कुछ डाल लिए हैं। यहाँ पे जो जो कुछ मैंने दिखाया था ना वो हम सब कुछ डाल लिए हैं। और यहाँ पे हम गाढ़ा गाढ़ा पल्प भी डाल दिए हैं, पतला वाला नहीं डाले हैं, पतला वाला हम निकाल लिए हैं एक बोल में। और ये जो गाढ़ा वाला था तो ये हम साथ में डाल के और ग्राइंड कर लेंगे। इससे क्या होगा कि ये बहुत अच्छे से पिस जाएगा और फिर जब ये पिस जाएगा तो फिर हम ये पतला वाला भी इसी में मिला और हम मिलाएंगे इसमें आधे चम्मच जीरा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आधे चम्मच ही हम मिला देंगे इसमें काला नमक। काला नमक इसमें डालना ज़रूरी होता है। और फिर हम डाल देंगे नमक वाइट वाला। और इसमें ये खट्टा होता है ना तो इसमें नमक थोड़ी सा ज़्यादा ही पड़ता है। और ये देखिए यहाँ पे हम पीस लिए हैं, बिल्कुल चिकना पीस है। और पीसते टाइम पे ना मैं बताना भूल गई, मैंने थोड़े सा गुड़ भी ऐड किया था, बस छोटी सी डल्ली। इससे क्या होता है कि ये हमारे टेस्ट को, ये खट्टापन रहता है ना इसमें बहुत ज़्यादा, तो बैलेंस करता है। तो अब हम क्या करेंगे कि इतना गाढ़ा नहीं रखेंगे, इसको पतला करेंगे। तो जो बचा हुआ था हमारा ये पानी, तो हम इसको भी मिला देंगे और फिर एक्स्ट्रा पानी भी मिलाएंगे, क्योंकि pana पतला ही अच्छा लगता है। और फिर पानी डालने के बाद हम इसमें हम और नमक डाल देंगे, क्योंकि हमने पानी ज़्यादा डाला हुआ है ना। ये देखिए यहाँ पे मैं पानी डाल के मिक्स कर ली हूँ, तो इतना हम रखेंगे pana को। और फिर हम इसमें डाल देंगे भुना हुआ जीरा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और भुना हुआ जीरा डालने के बाद हम इसमें थोड़ी सा नमक और डालेंगे, तो काला नमक भी हम मिलाएंगे और वाइट वाला नमक भी मिलाएंगे, क्योंकि हमने पानी ज़्यादा डाला है तो नमक भी डालना पड़ेगा हमको, तभी इसका जो टेस्ट आएगा और वो अच्छा आएगा, जब बैलेंस रहेगा ना सबका पानी नमक और सब चीज़ का, तभी इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो आप गर्मियों में ज़रूर बनाइए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आप बना के रख लीजिए और आराम से फ्रिज में रख लीजिए और जब भी आपका मन करे आप पी लीजिए इसको। तो कम से कम ज़्यादा बनाएंगे तो तीन चार दिन आराम से ये चल जाता है। तो अब हम इसको गिलास में निकाल लेंगे। ये देखिए, और बढ़िया से हमारा pana बनके तैयार है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.